सती सावित्री करकर जो वीडियो अभी फिलाल में लोड हुई है उसमें फिलो में आके ऐसा कहा गया कि मरे हुए जो मरी हुई औरते हैं उनको जलाया गया सती जो होती है मरी हुई औरते नहीं होती है वैसे तो सभी लगबग समझते हैं और जानते हैं फिर भी ये जो तोटी है इसको ठीक करते हुए जिन्दा औरत को जिसका पती मर जाता था उसको उसके पती की चिता के साथ जबर जस्ती जिन्दा ही बांध कर उसको जलाते थे और उसकी चीख, पुकार और पिटाई का कोई भी सब्द किसी को समझ में ना आए, ताकि लोग उग्र ना हो और भैसे ना हो, ये जो सती सावित्री सब्द है, सती सावित्री सब्द तब ही से चल रहा है, क्योंकि सावित्री का मतलब होता है सावित्धी, इसको सावित्धी बोलत किये वहाँ दो आराम थे यानि बिहार थे एक पुबाराम और एक जैतुनाराम सबसे ज़्यादा कथाएं वहाँ की हैं सबसे ज़्यादा धम वही सिखाया तो वहाँ की जितनी महिलाएं थी वो लगबग सभी की सभी सती पठान में पारंगत थी इसलिए ये महावरा पड़ा है कि सबसे जो अच्छी महिला, समदार महिला, इमानदार महिला जो सत्य पर चलने वाली महिला हैं वो सावित्ती की होती हैं या सरावस्ती की होती हैं तो ये महावरा चलता है कि ये औरत सती सावित्ती है यानि कि सती इसने परंगत हुई है कि ये सती कहलाती है सती वती है औ सबसे सती सावित्री आज तक भी वो मुहावरा नहीं गया नहीं है किसी भी महिला के लिए इसको सम्मान देना हो यहां एक सफीदो हरियाना में गाउं हैं वहां सतीयों के इस्थम्भ हैं यानि कि सीलंग बोल सकते हैं उनको सीलंग हैं या चैते हैं या स्थूप हैं और आप सीलंग भी बोल सकते हैं सिवलंग भी बोल सकते हैं और सिव अंग भी बोल सकते हैं और शिबलिंग भी बोल सकते हैं क्योंकि नाम बदलते बदलते सीलंग का शिबलिंग हो गया यह जगे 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 छोटे छोटे स्थूप या छोटे पत्थर या छोट गाओं गाओं में भी हैं एक वकील साव हैं जो बता रहे थे बातचीत में कि उनके गाओं में भी दो सती की मंदर हैं अब उनको समझ में आया है कि ये सती की मंदर किनके रहे होंगे तो ये जगे जगे बिखरे पड़े हैं आप इसको अच्छी तरह से देख सकते हैं और जो उसमें जो slip of pen रहा है जिसकी वैसे में ये कह गया कि मरी हुई ओर्टें उसमें जलाई जाती हैं उसको आप ठीक कर लें सती में हमेशा जिंदी औरत स्वस्थे औरत पती के साथ में उसकी चिता के साथ में जबर्जस्ती जलाई जाती है धन्यवाद राजा राम महन राय और भगवान बुद्ध की सती सावित्री ये दोनों ही सब्द बहुत दूर के हैं मगर दोनों का ही संबन्द आपस में बहुत नजदीक का है भगवान बुद्ध की सती सावित्री जो सब्द है अगर आप इसको जानना चाहते हैं तो आपको सावित्ती जानना पड़ेगा क्योंकि सावित्ती जो सब्द है उसी को सावित्री कहते हैं और सती सब्द के जो अर्थ हैं वो इतने बद्रे हैं क्योंकि ये इतना ज़्यादा परिमुक्ष सब्द रहा है कि मेरे कान में जब पहली वार सती सब्द आया तो मैं पढ़ता था क्लास साथ में राट में उस समय एक किताब थी जिसके में लिखा हुआ था कि सती पिर्था भारत के अंदर होती है जिसमें औरतों को मरने के बाद में जिन्दा जला देते हैं उसको सती बोलते हैं और इस सती पिर्था को राजा राम मोहन राय ने खत्म किया इतना मेरे कानों में डाला गया और वही मुझे आज तक याद है मगर मुझे किसी ने आज तक ये नहीं बताया कि ये सती पिर्था आरहम कैसे हुई और किसने की और वो कौन लोग थे जो जिन्दा औरतों को जलाते थे वो जलाद और वो सबसे दुनिया के कमीने और गटिया लोग जो एक कमजोर अवला नारी को जबर जस्ती आग में उसकी पती के चिताक साद जला रहे हैं वो लोग अब कहाँ है अभी वो भारत में क्या कर रहे हैं उनके वनसजों की मनुवर्ती है क्या कि अभी भी वो इतना ज्यादा खराब बना दिया गया है कि उसका नाम लेते हुए भी सोचते हुए भी डर्द है सती प्रथा नहीं है यह सती पत्ख या इसको कहें महा सती पठ्थान या सती पठ्थान अगर आप महासती पठान या सती पठान कहते हैं तो आपको भगवान बुद्ध के साथ में फिर कुरुक्षेत यानि आज का कुरुचेत, कुरुखेत या कुरुपरदेश और उस समय का थनेसर सहर यानि कुरू प्रदेश पूरा है और कुरू प्रदेश में है थने सर सहर कुरू छेत बाद में बना है बहुत नया सब्द है अभी का है क्योंकि जो कुरू का खेत है और जो कुरू प्रदेश है या कुरू देश है उसमें जो थने सर सब्द है वहाँ पर लोग बहुत जादा पंसील का पालन करते थे पूरे आज का जो अरियाना है यानि हरियाना जिसको बोलते हैं अरियाना अरियाना अरी माने यह है यहाँ अरियान यहाँ स्रेष्ट ग्यान होता था उस जगे वहां के लोग बहुत अच्छे और बहुत बढ़ी आतुरा पंजाब, पुरा हरियाना, दिल्ली, ये सारा अरियाना हुआ करता था, कुरू पर देश तो यहां के जो लोग थे, जब भगवान बुद्ध यहां चारी का करते करते आए, और यहां आके उन्होंने देश ना दी, तो उन्होंने देखा कि यहां के लोग तो पहले से ही पंजसील का पलन करते हैं, बहुत इमानदार हैं, किसी का कोई सामान नहीं उठाते, किसी को नहीं बोलते, कोई व्यवचार नहीं करते, कोई हत्या नहीं करते, कोई पाप नहीं करते, कोई सुरा सराव नशापदार्थ नहीं पीते, तो इतने सचे लोग लोगों के लिए जब उन्होंने देखा, तो यहां पर देश ना दी, उसको कमासपुर का सतीपठान बोलते हैं कमासपुर में दिया हुआ सतीपठान सूत्र क्या है वो सूत्र वो कहते हैं कि कोई आदमी अगर इस तरह से भावना करे इस तरह से प्रेक्टिस करे इस तरह से विपसना करे तो वो घटाते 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 सालों से घटाते घटाते लाश्ट में कहते हैं कि साथ दिन में मुख्ध को प्राप्त कर सकता है साथ दिन में निबान प्राप्त कर सकता है साथ दिन में अमत्पत प्राप्त कर सकता है साथ दिन में अमरत चक सकता है इतनी खास बात उन्होंने यहां कमासपुर जो दिल्ली के पास में जो जगे है गाउं है वहाँ जहां एक सती पठान का एक पूरा पूरा भगवान बुद्ध का जहां देशना सिखाई जाती है सती पठान सिखाई जाती है वो जगे है तो सती इतना प्रमुक्ताम अगर सती का मतलब क्या है दरसल सती को तो बाद में घिस्ते घिस्ते बहुत सारा विकार करते करते कह दिया यह स्मरती है यानि कि मैमोरी है जबकि मैमोरी के पाली में संया बोलते हैं या संग्या बोलते हैं वो मैमोरी है जो सती है वो मैमोरी नहीं है जो सती सब्द है उसका मतलब है जाग रुक रहना, 24 गंटे विजल रहना, जागे हुए रहना ऐसे जागना है, आँख खोल के नहीं जागना है चौकीदार की तरह आपने जागना है ये देखने के लिए कि सामने जो मैं कम कर रहा हूँ करम कर रहा हूँ, वर कर रहा हूँ ये मेरे मन से, ये मेरे वचन से और ये मेरे सरीर के अनुसार इसमें कोई पाप तो नहीं हो रहा है ये कोई मैं पाप करम तो नहीं करे जा रहा है गटा ये पुन्ड करम है ना, ये अच्छा करम है ना इसकी आपको 24 गंटे अगर जानकारी है तो उसको कहते हैं कि ये सती मंतु है और सती वती है यानि कि अगर वो भिकुणी है या कोई महिला है तो सती वती बोलेंगे उसको और अगर वो कोई पुरुस है तो उसको सती मंतु बोलेंगे तो सती मंतु हो गया तो सती दोनों के लिए आता है सती नर के लिए भी आता है नारी के लिए भी आता है भिकुनी के लिए भी आता है और भिकु के लिए भी आता है उपासक के लिए भी आता है और उपासिका के लिए भी आता है यानि इस तरीका भी है लिंग इसमें और पुल लिंग भी है तो सती इतना उचा था कि सती वान व्यक्ति जो 24 गंटे जागा रहता है वो 7 दिन के अंदर भी निबान को पराप्त कर सकता है जबकि निबान 7 जनम में नीम नी मिलता लोगों को इतना मुश्कल भी होता है तो सती की इतनी ज्यादा महिमा थी कि जो सती पत्थान की उसकी भावना करता था, उसकी प्रैक्टिस करता था, उसकी विपसना करता था, मैंने भी की हुई है, साथ दिन होती है, धमचाला के अंदर करके आया था मैं, धमशेकर नाम का वाइक सेंटर है, विपसना का, तो वहाँ बताते हैं कि सरीर पे कैसे कैसे प्रभाब पढ़ता है अच्छा ही होगा आप अपना पुर्णे भी देख सकते हैं और अपना पाप भी देख सकते हैं पुराना भी और नया भी हाथ के आथ हो रहा है वो भी और जो पहले से खटा कर रहता है वो भी उसको डिलीट भी कर सकते हैं निकाल भी सकते हैं यह वे प पती मर जाता था यानि किसी महिला का अगर पती मर गया तो वो करे क्या अब उसका मन तो लगना नहीं क्योंकि पती की तो वो सेवा करेगी या पती के लिए खाना बनाएगी या बाचित करेंगी या दूसरे का मन लगा रहेगा अब उसके पास में कोई ऐसी भावना है नहीं तो वो भिक्कु संग में सामिल होके भिकुडी बनके अपने बाल कटा के गंजी हो जाती थी, क्योंकि बाल सारे कटान है वन्ना विपस्णा साधना में दिक्कत आएगी, लंबे बाल आपके हिलेंगे तो साधना नहीं हो पाएगी, तो भारत में ऐसे कई सिंट राजवी हैं जहां मैलाएं अपने बाल कटाती हैं, जटायने नहीं रखती, जबकि भारत के जो और तरह के जो और पद्धतियों के जो साधू संत हैं, वो जटाय यू होते हैं, वो जटा रखते हैं, मगर ढखो या बहको नहीं जटा हटा देते हैं, क्योंकि साधना विपस्णा में दिक्कत आथी हैं, और गंदी भी रहती हैं, सुंदर्टा बढ़ती हैं, सुंदर्टा बढ़ेगी, तो मन अटका रहेगा तो विपस्णा साधना होगी नहीं, बालों को देखते रहेंगे, बालों से चेरा सुन्द लगेगा, तो विपशना साधना कैसे होगी, तो ये भी कारण रहा, तो वो केस कपन का, यानि के केस के कटने का, बालों के कटने का, वो इस्थान आज भी कही जिगे है, मुत्रा के अंदर है, तुरूपती के अंदर है, और सबी जगे जहां धमो पड़ाया जाता था, आज भी बाल काटने के लिए कटवाने में लोग जाते हैं, अपने बच्चे का मुंडन कराते हैं, मुंडन का मतलब मुंड़ा लोग, मुंडे लोग, मुडिया लोग जिनके बाल कटे होते हैं, तो बच्चों को मुंडन कराने का बिक्कु जीवन में पहली बार देने का पदापन करने का पहला कदम रखने का उनके बाल कटाने का प्रिक्रिया होती है उसकी दावत भी होती है खुशी भी होती है कि हमारा बचा पहली बार धमर में जा रहा है तो उसकी चरिया उसी साफ से होती है तो मुंदन भारत की वह प्रथा है और वही मुंड़े लोग हैं वही मुड़िया लोग हैं वही मुड़ा मोड़ी हैं तो वो जो लोग अपने बाल कटाते थे तो महिलाएं फिर प्रेक्टिस करने के बाद में सती पठान करते थे और सती पठान करके वो सती मंतू या सती वती हो जाते थे और सती वती नहीं चलता था तो उनों लोगों ने जब पहले तो धम को खतम किया और जब धम खतम हो गया तो ये जो महिलाए धम की पिलर थी जो सती महिलाए थी जो धम की पिलर थी धम की ये बल्कुल शलाका थी धम की इस्तंब थी उनको खतम करने के लिए उनों ने उनको जलती आग में जबरजस्ती ठपैत और लटःत ठपैत मने ठपैत माने जो लटट के साथ में खड़ा हुआ ठपैत है ठपैता ठपैती तो जो ठपैत है या ठापत है उसके साथ में जबरजस्ती लटटों के साथ में उनको वहां डाला और जलाया जिंदा और फिर उसकी महिमा करी ताकि जिस गरवाले अपनी जान बचाने के लिए चुप हो गए और फिर उसका महिमा करके गुरगान करके उसमें मरलम पट्टी करने की कोशित की गई और फिर मांसी रूप से धीदरे इस घटना को मन में स्थापित किया गया कि ये सती माता है ये सती देवी है इसकी पूजा करो इसकी जाजा करो इसकी महिमा करो इससे बहुत कुछ मिलेगा जिन्दा किसी व्यक्ति को आप जलाओगे तो वहाँ पाप होगा पाप को होते हुए आप देखोगे भी तो भी आपका सरवनास होगा जो करेंगे उनका तो होता ही है तो आपका सरवनास होगा तो उस मंदिर से उस ज ये कैसे तो हमेसा नुकसान ही नुकसान होगा वो उरत आपका क्या फायदा करेगी जो खुद जल के मरी है चीक चीक के मरी है तो ये सती पर्था को क्योंकि पर्था सब्द बादें बना है सती पत है सती पत होता था वो जो जागुता का पत है यानि सती मार्ग, जो भगवान बुद्ध ने दिया, यानि कि जागरुक रहने का पत सती पत, उस सती पत को सती पता बना दिया, सती पर्था बना दिया, पता पाली का वर्थ है और पर्था संसकाइद भासा गया, तो सती पर्था बना के, उस पुरानी मानेता को तो खतम कर द गुष्र की चरवा और महिलाओं बने लगी। तो आपने ध्यां दिया होगा कि कुछ और खास लोगों ने अपनी महिलाह नहीं बनने दी। उन्हों लोगों ने गौड के नाम पर उन महिलाओं को बचा के रखा कि गौड की इक्चा नहीं है। गौड नहीं चायता, वो अपनी महिला को नहीं जलने देते थे, और उकी महिला जो भिक्कु बढ़ने वाली हैं, भिक्कु नहीं बनने वाली हैं, उनको जलाते थे, इस तरह से उन्होंने अधम को फैलाया, और करम कांड को आगे बढ़ाया, इसी घटना में चलते चलते चलत के साथ में, उस चिता से पहले एक पत्र उन्होंने लिखा, उसमें लिगा था, कि देवर जी, अगर आप यहां होते तो सायद में बच जाती, तब उसके बाद जो, उस समय के जो गवरन जननल थे, गवरन जनलन को उन्होंने अप्रोच किया, गवरन जनलन ने उस प्रथा पर रोक लगाई, मगर प्रैक्टिस बंद नहीं हुई, यानि के कानून आ गया, मगर प्रैक्टिस चलती रही, चोरी चुपे और धर पकड़ चलती रही, आज के समय में वी ओर्टें जिन्दा जलाई जा रही है, खुब जलाई हैं, वही प्रथा दिमाग में लोगों के अभ होगी हैं, एक सबसे बड़ा प्रसन ये है, कि जब औरत मरती है, तो पुरुस को क्यों नहीं जलाया गया, या आप इस बात को समझें, क्योंकि अगर पुरुस को भी जलाया जाता, तो पुरुस वरोध करता, फिर वो खड़ा हो जाता डंडा लेके, तो फिर जलाने वालों की हिम्बत नहीं होती महिला को, इसलिए महिला को जलाया, क्योंकि महिलाओं से ज़्यादा खत्रा था, एक घर में जाके, दस घरों को जो पलाती थी, उससे दस घरों का बहुत बड़ी अलाव होता था और वो आडंबर से निकल जाते थे, इसका सती प्रथाद को अगर आप को सती कर लेती थी, सुयम को जला लेती थी, या कुए में कुद के मर जाती थी, ये बिल्कुल सरासर जूटार, गलत और आरोप है, हर एक आकरंता जितना भी पूरी दुनिया में, जब किसी देश में कोई सेना घुसती है, मारती या कारती है, तो हर सेना वहां की ओरते हैं, वहाँ का पैसा, वहाँ का घरों में आग लगाती है वो लूट पाट के चलती है और तो अपने साथ ले जाती है उनका इस्तमाल करती है और बाकी घरों में लूट पाट करके सामाल ले जाते हैं ये सारी सेनाओं का एक निचर है ये खाली मुसल्मानों का नहीं अगर को आकरनता तो हैं ये मुसल्मानों के लावा और भी दुनिया में जितने भी आकरनता हैं या जितने भी आकरनकारी हैं या घुस्पैटी हैं उन सब का ही है चाहे वो होन हैं चाहे वो सक्ष हैं अगर आप देखेंगे तो इसका पहले case में इसका नाम मिलेगा दखाइनी दखाइनी बोलते हैं दखाइनी का मतलब है जो देख सकती है जो समझ सकती है जो जागरूख है जो सती है यानि सती का एक नाम दख्खाएनी भी है और अगर आप पुरानी किसी पुराने कथा में जाएंगे तो आप पाएंगे कि जो पहले केस हुआ है जलाने का वो महादेव की पत्नी का हुआ है महादेव की पत्नी को जलाया गया है तो उनिको नाम सती भी दिया गया है अब महादेब कौन थे और उनकी पतनी को क्यूं चलाया गया ये मेरी जानकारी मनी है क्योंकि मैं पुराणों का विशय सग्ज नहीं हूँ पुराणी कताओं का विशय सग्ज नहीं हूँ धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो ओडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी कॉपी राइट फिरी है आप अपने Facebook पे, अपने पेज़ पे अपने टुटर पे, या अपने handle पे या लिंक को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर क्या हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद गच्छा में बतां शरनं गच्छा में धंधां शरनं गच्छा में संघं शरनं गच्छा में